Hey everyone, this is Sudakshina Tiwari and welcome back in my YouTube channel. तो अभी जस्ट मुझे unacademy से एक मेल रिसीव हुआ, सो I thought कि क्यों ना हम इस टॉपिक पर बात करें। तो आज का हमारा टॉपिक है कि जो unacademy doubt solving educators हैं, अगर वो कोई क्वेश्चन स्किप करते हैं या कोई क्वेश्चन वो अनअसाइन करते हैं तो उसकी लिमिट्स क्या क्या होती हैं। तो बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
सो, आपको एक इमेज दिख रही होगी जो मैंने ऑलरेडी अटैच कर रखी है यहाँ पे, जो मुझे आज unacademy से रिसीव हुई थी, ठीक है। तो यहाँ पे आप जो भी स्किप करते हो doubt या आप अनअसाइन करते हो doubt, उस पर भी क्या किया जाएगा, एक रिव्यू किया जाएगा। बोला गया है it has come to our notice that multiple skipping and un-assigning of the doubts by the educators impact the learner experience. Therefore, there shall be the review of the doubts unassigned and doubts skipped by the educator. लेकिन यहाँ पे आपको ध्यान क्या देना है कि आप जो भी डाउट्स स्किप करते हो जब भी, तो वहां पे पांच ऑप्शन आपके पास दिए जाते हैं। पहला ऑप्शन क्या रहता है, doubt is question is incomplete. अगर आपके पास जो क्वेश्चन डिस्प्ले बोर्ड में है या आपके डैशबोर्ड में है, अगर वो इनकम्प्लीट है तो आप क्या चूज करेंगे, doubt question is incomplete. Second आपके पास होता है इमेज is not readable और ब्लर। अगर आपके पास जो यहाँ पे क्वेश्चन दिख रहा है डैशबोर्ड में, अगर वो ब्लर है, रीड नहीं कर पा रहे हो आप, या राइटिंग इतनी वो है तो आप नहीं रीड कर पा रहे हो, तो आप क्या चूज करोगे, इमेज is not readable और ब्लर। थर्ड आपके पास होता है I don't know this concept. जब आपको क्वेश्चन के सोल्यूशन के बारे में पता नहीं होगा तो आप क्या चूज करते हो, I don't know this concept. तो अब इसे अंडरलाइन करिएगा कि आपको ये वाला जो I don't know this concept है वो आपको कभी भी चूज नहीं करना है। नेक्स्ट आपके पास होता है question is from the different subject, ठीक है। लाइक like अगर आप यहाँ पे मैथ टीच कर रहे हो, मैथ के क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हो और आपके पास साइंस का क्वेश्चन आया है तो आप क्या चूज करोगे, question is from the different subject. Last आपके पास होता है क्वेश्चन is invalid और out of syllabus. Like अगर आप यहाँ पे बैंकिंग के बैंकिंग के क्वेश्चंस कर रहे हो और अगर आपके पास गेट का क्वेश्चन रिसीव होता है तो आप वहां पे क्या चूज करोगे, क्वेश्चन is invalid और आउट ऑफ सिलेबस। क्लियर है। अब पहली कंडीशन इसकी क्या बोलती है कि आपके the number of the skip with the reason code I don't know the concept along with the number of unassigned doubts by the educator should at no point exceed forty percentage of the doubt assigned by the educators.
मतलब आप जो क्वेश्चन यहाँ पे स्किप कर रहे हो किस रीजन कोड से, that I don't know the concept, और जो आपने अनअसाइन किए हैं क्वेश्चंस वो फोर्टी परसेंटेज से एक्सीड नहीं होना चाहिए आपने जितने टोटल असाइन किए हैं उसके। लाइक like, ऐसे समझिए कि आपके पास अगर आज की डेट में डिस्प्ले बोर्ड में आपको टेन क्वेश्चन रिसीव हुए, टेन क्वेश्चन में आपको सिक्स क्वेश्चन करने ही करने हैं और फोर क्वेश्चन आप या तो स्किप कर सकते हैं या तो आप उसे अनअसाइन कर सकते हैं। क्लियर है इतना? मतलब फोर्टी परसेंट से एबव नहीं होना चाहिए। एंड सेकंड क्या है, if the educator does not exceed sorry if the educator does exceed forty percentage of the total doubt assigned and skip in the line with this review, the following action shall be taken against the educator. अगर आप लिमिट को क्रॉस करते हो, मतलब फोर्टी परसेंटेज से एक्सीड हो जाते हो, तो वहां पर आपको क्या होंगी, यहाँ पे कुछ एक्शन लिए जाएंगे। पहला क्या है, आपको वार्निंग आएगी। सेकंड में क्या होगा, एक वार्निंग मेल आएगा, प्लस आपके पेमेंट से ट्वेंटी परसेंटेज डिडक्शन होगा। एंड थर्ड में क्या होगा, ट्वेंटी परसेंटेज डिडक्शन प्लस आपका अकाउंट जो है टर्मिनेट कर दिया जाएगा। सो, आप जब भी आप क्वेश्चन यहाँ पे सॉल्व करते हो तो उस समय पे मेक श्योर करना है आपको कि I don't know the concept आपको यूज नहीं करना है। ऑलरेडी जब मैंने यहाँ पे गाइडलाइन के बारे में आपको वीडियो प्रोवाइड करा था, वीडियो बनाया था, तो उसमें मैंने मेंशन किया था कि आपको I don't know the concept use नहीं करना है। सेकेंड, अब आपको ये भी ध्यान रखना है कि आप जो अनअसाइन कर रहे हो क्वेश्चन वो फोर्टी परसेंटेज से एबव नहीं होने चाहिए।
सो, आज के इस वीडियो में बस इतना ही। होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें। अगर आपके कोई क्वेरीज हैं तो आप मुझे मेल कर सकते हैं या मुझे कमेंट कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ ऐसी इन्फॉर्मेशन के साथ।